Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। RPSC assistant professor exam Rajasthan assistant professor परीक्षा 2023, जिसका टेंटेटिव डेट है आपका थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर 2023, यानी 2023 के अक्टूबर में आपका एग्जाम प्रस्तावित है। इसमें पेपर थर्ड जो सभी के लिए अनिवार्य है और पेपर थर्ड की तैयारी Exam Fighter No 1 पे आज से आरंभ हो रही है। ये क्लास नंबर वन है और क्लास नंबर वन में हम लोग सिर्फ इंट्रो लेंगे और इसके डिटेल्स में कल से हम लोग क्लासेस करेंगे। आज इंट्रो में हम लोग देखेंगे राजस्थान की प्राचीन सभ्यताएं। आपको पता होगा राजस्थान एक सभ्यता और संस्कृति से संपन्न राज्य है हर तरीके से। अभी हम लोग देखेंगे जितनी प्राचीन सभ्यता राजस्थान की है उतनी किसी अन्य राज्यों की नहीं है और इसीलिए सबसे पहले हम लोग सभ्यता को ही स्टार्ट करेंगे। राजस्थान की प्राचीन सभ्यताएं, एंशिएंट Civilizations ऑफ राजस्थान। यहाँ पे जो सिविलाइजेशन है, यहाँ पे जो सभ्यताएं हैं कह सकते हैं वह वैसे भी जब हम लोग राष्ट्रीय स्तर पे इतिहास को पढ़ते हैं तो भी पढ़ाया जाता है क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है, इम्पोर्टेंट है। और इसीलिए राजस्थान का जब जीके हमें पढ़ना है वहाँ तो आपको पढ़ना ही होगा और गहराई से पढ़ना होगा। तो आज हम लोग इंट्रो के रूप में जानने का प्रयास करेंगे कौन-कौन सी सभ्यताएं हैं, किस-किस सभ्यताओं को हम लोग पढ़ने वाले हैं और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट कौन है, किसको हमको ज़्यादा महत्व देना है, किसको कम महत्व देना है एग्जाम के दृष्टिकोण से, इन सभी को देखेंगे। और बताते चले कि हमारा टारगेट है साथियों 45 प्लस, 50 प्रश्न रहेंगे इसमें, 45 प्लस 50 में से आउट ऑफ 50 हमको 45 तो लाना ही लाना है। इससे ज़्यादा लाने के लिए ये बैच स्टार्ट किया गया है। और पुनः एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ऑल बटन को क्लिक कर लें, क्योंकि यहाँ पे पर डे आज के बाद RPSC assistant professor के एग्जाम के लिए पेपर थर्ड की क्लासेस की वीडियो आपको मिलेगी और बिल्कुल to the point according syllabus यहाँ पर तैयारी आरंभ हो चुकी है। चलिए आज के क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। बस थोड़ा इंट्रो ले लेंगे आज हम लोग। जैसा मैंने थंबनेल में ही कहा, हम लोग देखने वाले हैं क्या राजस्थान की प्रमुख सभ्यताएं, प्रमुख प्राचीन सभ्यताएं, प्राचीन कालीन सभ्यताएं है ना। तो राजस्थान में भारतीय उपमहाद्वीप की लगभग सभी सभ्यताएं और संस्कृतियां विद्यमान थी। वही मैंने कहा कि राजस्थान भारत का ऐसा राज्य है जहां, अ, कह सकते हैं सभ्यता और संस्कृति के दृष्टिकोण से इससे समृद्ध दूसरा राज्य नहीं है। सबसे ज़्यादा सभ्यताएं और संस्कृति इसी राज्य में स्थित हैं। तो उनमें से जो मेन है उनको हम लोग देखेंगे, जिसको हम लोग पढ़ेंगे उसके बारे में थोड़ा आज इंट्रो लेंगे आप सभी के बीच क्या हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले वहाँ के जितनी सभ्यताएं हैं राजस्थान की उसको तीन भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में?
तीन भागों में। पहला कांस्य युगीन सभ्यता, ताम्रयुगीन सभ्यता, लोहयुगीन सभ्यता। तो कांस्य युगीन सभ्यता क्या हो गया? जिस सभ्यता में अधिकतर चीजें कांसे की बनी हुई थी, यानी जहाँ कांसे का प्रयुक्त बहुतायत मात्रा में होता था। जैसे आजकल हम लोग क्या देखते हैं, हर जगह प्लास्टिक मिलता है, तो अभी लोग प्लास्टिक एज में चले गए हैं। इसके पहले कुछ दिनों पहले हर चीज़ आपको में लोहा भी मिलता होगा, हर सामान लोहा से बना होता था, चाहे वो टेबल हो, कुर्सी हो, है ना, हर जगह आपको लोहा लोहा नहीं, सब लोह युग था। तो एक समय ऐसा था जब कांसे की चीज़ें ज़्यादा हुआ करती थी, कांसे की चीज़ों को लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करते थे, बहुतायत रूप से प्रयोग करते थे, वो हो गया कांस्य युगीन सभ्यता। जैसे हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी, लेकिन हम लोग पूरे हड़प्पा सभ्यता को यहाँ नहीं पढ़ेंगे। हड़प्पा सभ्यता का वो स्थल जो राजस्थान में था, कौन था? कालीबंगा। तो हम लोग सिर्फ कालीबंगा को पढ़ेंगे, कालीबंगा को डिटेल्स में पढ़ेंगे। वैसे जनरल जब हम लोग भारत के प्राचीन इतिहास को पढ़ते हैं तो वह कालीबंगा को भी देखते हैं, अन्य को भी देखते हैं और देखते हुए निकल जाते हैं। यहाँ सिर्फ और सिर्फ हमको कालीबंगा को पढ़ना है, इसलिए इसको डिटेल्स में पढ़ना होगा हमें, ए टू जेड हर चीज़ इनके बारे में जानना होगा। दूसरा है ताम्रयुगीन। कांस्य युगीन के बाद कौन सा युग आया था भारतीय इतिहास में? ताम्रयुगीन। इस युग में तांबे के बर्तन का, तांबे का बर्तन का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग किया जाने लगा, तांबे के सामग्रियों का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग किया जाने लगा, इसीलिए इस युग का नाम हो गया ताम्रयुगीन। तो यहाँ पे कौन कौन सी सभ्यता को हम लोग पढ़ने वाले हैं? वो सभ्यता होगा हमारा आहार संस्कृति, गणेश्वर सभ्यता, महाल सभ्यता, कुराड़ा सभ्यता, लादूर सभ्यता और किरोतोड़ सभ्यता। ये इतनी जो सभ्यताएं हैं ये क्या है? ताम्रयुगीन। यहाँ पर तांबे के कह सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग हुआ करते थे। अगला है लोह युगीन, समझ गए होंगे, वैसा कालखंड जहाँ पे लोहे के चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किया जाने लगा था। तो राजस्थान में प्रमुख लोह युगीन सभ्यताएं कौन कौन सी हैं? तो देखिए एक नंबर आप देखें रेड़ सभ्यता, रेड़ सभ्यता, दूसरा है बैराट सभ्यता, तीसरा जोधपुरा सभ्यता, फिर नगर सभ्यता, नोह सभ्यता, इसके बाद नोह के बाद सुनारी सभ्यता, नगरी सभ्यता, इस्वाल सभ्यता, चुनाखे सभ्यता और बरोर सभ्यता। ये हो गया जूना खेड़ा, याद रखिए नीचे आ गया जूना खेड़ा सभ्यता और लास्ट हो गया बरोर सभ्यता। तो इतने सारे सभ्यताओं के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। एक एक करके अब एक एक सभ्यता को स्टार्ट करेंगे, जो कि आपको अगले क्लास से स्टार्ट करेंगे। आज हम लोगों ने बस इंट्रो लिया, अब हम लोग अगले क्लास में क्या देखेंगे? कालीबंगा। तो कालीबंगा के बारे में हर चीज़, कालीबंगा की खोज किसने की, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें मिली, यहाँ आज क्या स्थिति है, वर्तमान या किस क्षेत्र में है, है ना, इसका कितना क्षेत्रफल था, इसके बाद इसकी इसका कार्यकाल का, का कार्यकाल नहीं, कालखंड कब से कब तक माना जाता है। राय मैंने कालीबंगा के बारे में जो कि आपने हड़प्पा में सिर्फ नाम सुना होगा, यहाँ उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। जैसे कि कालीबंगा के काल को भी, इसके कसक सभ्यता को भी दो चरणों में हम लोग देखते हैं ना, पूर्व हड़प्पा, फिर हड़प्पा कालीन, है ना, उत्तर हड़प्पा जिसको बोलते हैं हम लोग, फिर हड़प्पा के बाद इन कालखंडों में बांट के देखेंगे कालीबंगा को, और तब आपको समझ में आए कालीबंगा भी अपने आप में एक बहुत बड़ी, बहुत विशिष्ट सभ्यता रही, और ये कालीबंगा का फिर पतन कैसे हुआ, इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। जब कालीबंगा हो जाएगा कांस्य युगीन में, उसका फिर हम लोग ताम्र युगीन देखेंगे, और फिर जैसे आहार सभ्यता, सबसे पहले फिर आहार सभ्यता को देखेंगे। तो ऐसे ही अब क्लासेस ये राजस्थान के प्रमुख सभ्यताओं की चलती रहेगी। और आज हमने बस पहला क्लास है, ज़्यादा कुछ नहीं शामिल किया है, क्या पढ़ना है वो हमने बताने का प्रयास किया, और ये सारे सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सिलेबस से बाहर कुछ भी नहीं, और एकदम आपको लाइन पे चलना है, लीक पे चलना है, ट्रैक पे चलना है, ट्रैक से हटना नहीं है। ट्रैक से हटेंगे फिर आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ जाएगा, जिसका एग्जाम में काम भी नहीं आएगा। तो आज के क्लासेस में इतना ही साथियों कि नेक्स्ट क्लास हम लोग कालीबंगा के बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे, और इससे जितने भी प्रश्न आ सकते हैं सभी को सॉल्व भी कर लेंगे। Thank you very very much for watching this video and connecting to exam fighter number one. साथियों कहना चाहूँगा, जो भी आप assistant professor RPSC assistant professor की तैयारी करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आप जुड़ जाए हमारे चैनल से, क्योंकि कल से आपको पर डे बिल बड़ी बड़ी पेपर थर्ड की क्लासेस मिलने शुरू हो जाएगी, और आप विद इन टाइम तैयारी कर पाएंगे और पेपर थर्ड में 45 प्लस मार्क्स आप ला पाएंगे। इसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। यहाँ पे तैयारी बिल्कुल फ्री है, और कहते हैं ना कि फ्री का वैल्यू लोग नहीं समझ पाते हैं, लेकिन जब आप एग्ज़ाम देंगे साथियों तो बड़े-बड़े कोचिंग में पढ़ने वाले को आप फेल कर देंगे और आप 45 प्लस मार्क्स इस एग्ज़ाम में लाएंगे। और अगर आपने ले आया तो समझिए कि आपका रिजल्ट भी पक्का है। और आपका अपना पेपर तो अच्छा होता ही है, जीएस में जो अच्छा कर देता है रिजल्ट उसी का होता है। तो आज के लिए इतना ही साथियों। Thank you very very much for watching this video और connecting the exam fighter number one. अगर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल बटन को क्लिक करें, ताकि आने वाले क्लासेस की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप देख सकें और क्लासेस कर सकें। Thank you, धन्यवाद।